Love Infinite में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आशा करती हूँ कि आप बिल्कुल सही, अच्छे और फर्स्ट क्लास होंगे, परफेक्ट मूड में होंगे। नहीं हैं? क्या हुआ? अच्छा, सेपरेशन हुआ। Twin flame journey में आपको सेपरेशन में आप फंसे हुए हैं, स्टक फील कर रहे हैं, तो ये सवाल किया है अनीश जी। यस, ये सवाल किया है अनीश जी ने और अर्चना कुमारी ने भी इसी तरह का एक सवाल किया है कि Twin flame journey में अगर हम सेपरेशन में हैं तो हम बिल्कुल lazyness kyon feel करते हैं। देखिए, आप दोनों ही डिवाइन फेमिनाइन एनर्जी में हैं, चाहे आप मेल हैं या फीमेल, दोनों ही आप डिवाइन फेमिनाइन एनर्जी में हैं और ये एनर्जी आपको चेज़ करना सिखाती है सबसे पहले तो, क्योंकि आप अपने आप को फील नहीं कर पाते, अपना पोटेंशियल को जान नहीं पाते हैं। तो चलिए सवाल पर आते हैं फिर से कि आप क्यों स्टक फील करते हैं और सेपरेशन में lazyness kyon feel होता है। lazyness मतलब यही हो गया कि स्टक फील करते हैं, नहीं कुछ नहीं हो रहा, कुछ करने का मन नहीं है, कोई खुशी खुशी नहीं लग रही, जो हो रहा है ठीक है, इस तरह से it's okay, ठीक है, खा लिया पी लिया घूम लिया, कुछ किसी भी चीज़ में मज़ा नहीं आ रहा। अगर आप डिफरेंट spouse से हैं तो भी आपको बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा, हस्बैंड के साथ तो बिल्कुल ही फिजिकल रिलेशन ज़ीरो ही हो जाता है, क्योंकि ये Twin flame journey का एक साइड इफ़ेक्ट है। अगर आप दोनों मैरिड हैं और डिवाइन फेमिनाइन किसी और से शादीशुदा हैं तो उन्हें ये लगता ही है कि नहीं, हस्बैंड का टच बिल्कुल भी पसंद नहीं, इस तरह का फीलिंग उनके अंदर आती है और इस तरह से कई कई साल तक वो दूर हो रहते हैं, सोते हैं एक ही बेड पर लेकिन रहते बिल्कुल अलग हैं। तो इस तरह की स्टकनेस और lazyness Twin flame journey में आती ही है। आपको किसी का भी टच पसंद नहीं आता, किसी की भी तारीफ़ पसंद नहीं आती, चाहिए तो सिर्फ ट्विन फ्लेम यानी कि अपना divine masculine. Divine masculine male body में भी हो सकते हैं, फीमेल बॉडी में भी हो सकते हैं, ठीक है। और आप दोनों सेम जेंडर के भी हो सकते हैं, ये मैं कई बार बता चुकी हूँ, अब तक शायद आप सभी को क्लियर हो चुका होगा। न्यू है आप इस जर्नी में और बिल्कुल अभी अभी ऐसा लगा है कि यार ये अभी जस्ट अभी कुछ महीनों पहले या कुछ हफ्तों पहले ही पता लगा है कि आप Twin flame journey में हैं और क्योंकि सेपरेशन हो गया है तो फिर भी आप उन्हें चेज़ कर रहे हैं, तो ऐसा क्यों हो रहा है? अगर आप चेज़ करते हैं और होपलेस फील करते हैं, lazyness आती है इस Twin flame journey में, तो ये टाइम है आपका अपने आप को इनवर्डली रिफ्लेक्ट करने का, इनवर्डली सर्च करने का, डीप डाइव करने का। I think मेरे कहने का ये मतलब है।
Reflect inward as to what you are hopeless and stuck about. किस लिए आप इतना लेज़ी फील कर रहे हैं? सब कुछ तो है। किस लिए आप इतना स्टक फील कर रहे हैं? आप खुद तो ज़िंदा है ना। तो ये चीज़ें आपने सोचनी है। अच्छा, आप कहेंगे कि ये ज़िंदा रहना भी कोई कोई ज़िंदगी है। मेरे कहने का मतलब है आप अपने अंदर के पोटेंशियल को जानिए। अगर आप होपलेस हैं किसी भी तरह के एक्सपेक्टेशन से, इसलिए ये आपके अंदर स्टकनेस आती है, क्योंकि ये पर्टिकुलर स्टेज ऑफ जर्नी होती है कि यहाँ आपको स्टकनेस ज़रूर आती है। ये सरेंडर जब तक आप नहीं करेंगे और इसी स्टेज पर रहेंगे, यानी कि सेपरेशन की स्टेज पर, और उनको चेज़ ही करते रहेंगे, वेट ही करते रहेंगे, कब आएंगे कब आएंगे, उनको परस्यू करते रहेंगे। यही चेजिंग होती है। आप कहेंगे कि नहीं हम तो मैसेज नहीं कर रहे, एक एक साल से मैसेज नहीं आया, लेकिन मेंटली तो आप रोज़ सुबह दोपहर शाम उन्हीं के बारे में सोच रहे हैं। तो ये क्या है? मेंटल चेजिंग है। अगर आप इस जर्नी में बिल्कुल ही सरेंडर कर दें तो क्या हो? सभी कहते हैं कि हमने सरेंडर कर दिया है, लेकिन मन से नहीं किया होता। मन से करने का मतलब यही है कि आप उन्हें भूलने की कोशिश करें, वैसे भूलेंगे नहीं, ट्वेंटी फोर सेवन रहते हैं, ठीक है। अब आप कहेंगे ये क्या पागलपन है? यही पागलपन तो अनकंडीशनल लव है, यही पागलपन तो सेल्फ लव है। सेल्फ लव आप कब शुरू करेंगे? ज़िंदगी बीती जा रही है। सेल्फ लव हमें किसी ने करना सिखाया ही नहीं होता। सब कहते हैं अच्छे बच्चे कैसे, अच्छी मम्मी कैसे, अच्छी हाउसवाइफ कैसी होनी चाहिए, अच्छी बीवी कैसी होनी चाहिए, अच्छी बेटी, अच्छा बेटा। इनकी परिभाषाएं खूब बनी हुई हैं, लेकिन कभी कोई ये नहीं कहता है सेल्फ लव क्या है, आत्मा क्या है, अपने आप से प्यार करना क्या है, अपने लिए जीना क्या है। हर कोई दूसरों के सपने पूरे कर रहा है। मम्मी का सपना है वो पूरा करना है, पापा का सपना है वो पूरा करना है। सबके सपने आप पूरे करेंगे, आपके सपनों को कौन पूरा करेगा? आपकी आने वाली जनरेशन। तो अपने सपने पूरे करने का मतलब ही यही है कि आप सेल्फ लव कर रहे हैं, यानी कि ये नहीं है कि आप सेल्फिश हो गए हैं। सेल्फिशनेस तो सबसे ज़्यादा करते हैं नार्सिसिस्ट लोग। सेल्फ लव तो उनसे सीखना चाहिए, नार्सिसिस्ट लोगों से, कि देखो मैं कितना अच्छा, मेरे अंदर कितनी पोटेंशियल है, देखो मैं I am the best, I am the hero, I am the I am the best in this planet. इस तरह की जो उनकी फीलिंग्स होती है ना, थोड़ा सा वही है ना, कहीं से भी कोई अच्छा ज्ञान मिले तो ले लेना चाहिए। अगर नार्सिसिस्ट अपना अपना इस तरह का पहलू रखते हैं कि मैं I am the best, I am grounded, I am beautiful, I am surrendered. तो यही सारी चीज़ें तो चक्रास हीलिंग में भी सिखाते हैं, यही तो सेल्फ लव है। लेकिन वो एक्चुअली सेल्फ लव का एक्सट्रीम कर देते हैं जिसे सेल्फिशनेस कहते हैं। तो आपने उनके जैसा नहीं बनना है, वहाँ से एक छोटा सा पार्ट उठा लेना है नार्सिसिस्ट में से। यार ये तो अपने लिए ही सोचते हैं, सही है, अपने हिसाब से चलाते हैं दुनिया को। देखिए छोटा सा पार्ट ले लेना है कि मतलब अपने हिसाब से चलिए, दुनिया को अपने हिसाब से नहीं चलाना है, आप सिर्फ अपने हिसाब से चलिए। वो लोग दूसरों को तंग करते हैं, दूसरों के आंसू, दूसरों के खून, दूसरों की चोट, उससे उनको खुशी मिलती है, लेकिन आप ऐसे नहीं हैं। वही मैं कह रही हूँ कि थोड़ा सा पार्ट वहाँ से उठाना है। आप ऐसे नहीं हैं, आप ऐसा नहीं करेंगे, आपने बस अपने लिए सोचना है। समझ रहे हैं सेल्फ लव को बहुत डीपली स्टडी करने से ही आता है, नहीं तो बार बार ये फील लगता है, फील होता है कि यार मैं मैं सेल्फिश तो नहीं हो गया या हो गई, मैं अपने लिए ही सोच रहा हूँ या सोच रही हूँ। मैं इस जर्नी से गुजरी हुई हूँ, मैं रीयूनियन तक पहुँची हूँ, मैं इसीलिए आपको बिल्कुल साधारण लैंग्वेज में, हिंदी की भी बिल्कुल बिल्कुल साधारण लैंग्वेज, कोई कोई भी टफ या twin flame journey से रिलेटेड कोई अंग्रेजी का शब्द भी नहीं बोल रही हूँ कि बड़े बड़े टर्म्स एंड कंडीशंस कि आपको समझ ही ना आए, बिल्कुल ही ना समझ आए कि ये क्या बोल रही है भाई मैडम। एक सेंटेंस में तो चार शब्द बड़े बड़े वो बोल दिए पर्टिकुलर उसके इंग्लिश के, ये समझ ही ना आए कि ये बोल क्या रही है। इतनी साधारण लैंग्वेज में मैं बता रही हूँ यही कि आप जितना ज़्यादा उनको परस्यू करेंगे, पीछे भागेंगे, चेस करेंगे, चाहे फिजिकली चाहे मेंटली, आप पीछे ही रह जाएंगे। मैं बार बार बोलती हूँ twin flame journey एक रेस की तरह है। आप कार में बैठे हैं, आप स्टेयरिंग आपने पकड़ा हुआ है, आपको आगे देखना है, गाड़ी चल रही है और आप लगातार पीछे देख रहे हैं, गाड़ी का एक्सीडेंट होगा या नहीं होगा? होगा ना। तो वही एक्सीडेंट हो रखा है, वही lazyness है, वही स्टकनेस है। जैसे ही गाड़ी कहीं से टकराती है, अगर आप पीछे देख रहे हैं तो स्टक हो जाती है ना गाड़ी अपने आप ही। ये थोड़ी कि उसमें पहिए लगे हैं तो घूमती ही जाएगी, नहीं ना, स्टक हो जाती है एकदम से, बूम। तो वही बूम हो रखा है आपकी लाइफ में। तो इस तरह से ना करें, अपने माइंड को समझाएं। Keep in mind this journey is about you and all the hope in the universe is within you. ठीक है, सारी होप यूनिवर्स की आपके अंदर है, कोई और आपके अंदर होप नहीं जगाएगा। आपको खुद से अपने पोटेंशियल को देखना होगा। अगर आप अपने पोटेंशियल, अपनी ताकत, अपनी हॉबी, अपने पैशन को नहीं जानते, नहीं पहचानते हैं, अपनी आँखों से नहीं देख पाएंगे, then open your third eye. मेरे कहने का मतलब है open your eyes and see the potential of you and not any expectations of your twin.
एक्सपेक्टेशन नहीं रखना ही अनकंडीशनल लव है एंड अपने आप से सेल्फ लव करना है। एक्सपेक्टेशन ट्विन से नहीं रखना है, वो आपसे पीछे हैं, उनसे क्या एक्सपेक्टेशन रखेंगे? वो रेस में आप दौड़ रहे हैं, आप सबसे आगे हैं और वो पीछे हैं। बताइए, आप कह रहे हैं कि वो वो मुझे ग्रैब क्यों नहीं करते, वो मुझे प्यार क्यों नहीं करते, वो मुझे लेके क्यों नहीं जाते, कहाँ ले जाएंगे? वो तो हैं ही पीछे, तो पीछे ही ले जाएंगे ना। इसीलिए तो आप स्टक हैं, आप उनकी एनर्जी में घुले मिले चले जाते हैं। वो चले गए हैं, कोई बात नहीं, इट्स ओके। इवन आपके ट्विन फ्लेम की शादी भी हो गई है और आप अकेले बैठ गए हैं तो भी it's okay. Twin flame journey का मेन पर्पस ही यही है कि आपको ट्रिगर करके आपको आगे बढ़ाना। Your energy is devoted to subconsciously imposing your will. आपकी विल पावर क्या है इसको समझना है। इस twin flame journey में, इस यूनिवर्स में आपको twin flame journey में इसीलिए डाला गया है ताकि आप अपने ट्रू पोटेंशियल को जानें। आपके अंदर क्या ऐसी ताकत है, क्या ऐसी शक्ति है, क्या ऐसा हॉबी है जिसे आप, अम, ट्वेंटी फोर सेवन कर सकते हैं। Twenty four seven twin flame दिमाग में रहते हैं, उनको थोड़ा साइड कीजिए, दिमाग से थोड़ा कम काम लीजिए, हार्ट को ओपन कीजिए, अपनी थर्ड आई को ओपन कीजिए, अपने दिल को खोलिए, खुश रहना सीखिए हर चीज़ में, बिल्कुल बच्चे की तरह, बच्चे की तरह ही ईश्वर से, अल्लाह से, यूनिवर्स से मांगे कि मेरे अंदर जो है उसे बाहर निकालें। बहुत तकलीफ़ होती है, बहुत रोना आता है, बहुत गुस्सा आता है अपने ऊपर। मैं इस स्टेज से गुजरी हूँ इसलिए आपको सही तरीके से, सही मायने में, सिंपल लैंग्वेज में बता पा रही हूँ। अगर आप समझते हैं तो बहुत ही अच्छा रहेगा, क्योंकि बाकी सब जगह फिर आपको ऐसे कंफ्यूजन करके छोड़ दिया जाएगा व्यूज़ बढ़ाने के लिए। ऐसा यहाँ पर कुछ भी नहीं है। आप मेरे से पर्सनल रीडिंग लेते हैं तो भी मैं आपको बिल्कुल इसी तरह से गाइड करती हूँ कि देखिए आप अपने पोटेंशियल को जानिए, क्या अच्छा लगता है उसको करना सीखिए। बार बार ये मत सोचिए कि कोई नहीं करने देता है, घर में बच्चे हैं, जॉइंट फैमिली है, उसके बाद भी आपके पास टाइम होता है। देखिए twenty four seven, twenty four hours सबके पास होते हैं। चौबीस घंटे एक ओबामा के पास भी है, ट्रंप के पास भी है, और चौबीस घंटे छोटे से छोटे इंसान के पास भी है। तो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपने इन चौबीस घंटों में क्या चौबीस मिनट भी अपने लिए नहीं है, सिर्फ अपने लिए। तो थोड़ा सा योगा मेडिटेशन के थ्रू ही आप इस अपनी जर्नी में थोड़ा सा अच्छी तरीके से बैलेंस हो पाएंगे। ये बैलेंस होना ही, अ, अपने आप में सेल्फ लव है और दूसरों से एक्सपेक्टेशन ना करना है। एक्सपेक्ट जब भी हम किसी से करते हैं, ना सिर्फ ट्विन फ्लेम, माँ बाप, भाई बहन, बच्चे दुखी पाते हैं। मेरा बच्चा बड़ा होगा, मुझे संभालेगा, मुझे घर में रखेगा, और वही बच्चा घर से बाहर निकालता है। क्यों? एक्सपेक्टेशन ज़्यादा होगी ना आपकी। एक्सपेक्टेशन रखो ही मत, आप अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाते चलो, फिर कोई दिक्कत नहीं होगी। ऐसे ही twin flame journey में है, जब भी आप एक्सपेंड करते हैं अपनी लाइफ को, अपनी एनर्जी को, तो परस्यू करना छोड़ें।
परस्यू करना है अपने हिडन टैलेंट को परस्यू करें कि आपके अंदर क्या टैलेंट है। Twin flame journey का मतलब ही यही है कि अपने आप को पहचानें, रीअलाइन करें अपनी एनर्जी को अपने साथ, realign that energy to yourself, to loving yourself. Loving yourself, this is important. Loving yourself means self love and do your soul work. आपका सोल मिशन क्या है, सोल पर्पस क्या है? इवन चाहे आप हाउस वाइफ हैं, इवन आप एक, एक स्टूडेंट हैं, आप चाहे कमाती नहीं हैं या कमाते नहीं हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है ज़िंदगी में, यूनिवर्स में कि, कि आप अगर कमाते नहीं हैं, किसी के ऊपर डिपेंडेंट है, तो अब आप जीवन में कभी कुछ नहीं कर सकते। उठो, जागो, कुछ करो, कुछ करना ही ज़रूरी है। ये Twin Flame journey का हायर सेल्फ में आना ही है। देखिए, जिस दिन आप अपने आप को हील कर पाएंगे, आगे पीछे के पास्ट की इंजरीज से बाहर निकल पाएंगे, अपने इनर चाइल्ड को पहचान पाएंगे, अपने आप से मेडिटेट करेंगे, थोड़ा सा योगा करेंगे, अपने आप से बातें करेंगे, यूनिवर्स से, चांद सितारों से बातें करेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं, नहीं तो लोग कहेंगे अरे ये तो पागल है, छत में जाके चांद चांद सितारों से बातें करती है या करता है। हर चीज़ का बैलेंस होना चाहिए, बहुत हर चीज़ को एक्सट्रीम में मत लेके जाइए। lazyness है ठीक है, स्टकनेस है ठीक है, ये आती है, लेकिन इसको इतना सालों साल लंबा मत कीजिए कि आपकी जीवन ही वेस्ट हो जाए। तो आप ये देखेंगे, जब आप अपने आप ट्रू पोटेंशियल को जानेंगे, जब आप अपने लिए वाकई कुछ ना कुछ करने लग जाएंगे, आपको अच्छा लगने लगेगा, आप अपने ऊपर टाइम कंज्यूम करेंगे, तो इससे क्या होगा, आपको ये फील होने लगेगा कि मेरे ट्विन का भी हायर सेल्फ है, वो भी मुझसे बात कर रहे हैं, वो भी मेरे इस चीज़ से अप्रिशिएट कर रहे हैं, चाहे मुंह से ना बोलें, लेकिन ड्रीम में या मेडिटेशन में आपको अपने ट्विन का हायर सेल्फ नज़र आने लगेगा, सुनाई देने लगेगा कि अरे मेरे ट्विन तो मुझे अप्रिशिएट कर रहे हैं, तारीफ़ कर रहे हैं मेरी। ठीक है, तो इस तरह से अपने आप को हेल्प कीजिए, अपने आप से कनेक्ट होइए। Connecting with your twins higher self will help you in appreciating your love of self. Self love, self love is not selfish love. ठीक है ना। तो हर किसी से कुछ ना कुछ सीखिए, चाहे नार्सिसिस्ट हो, Karmic हो। अच्छा है ना, इतने सारे लोग आपको मिले, तभी तो हम सीखते हैं। सभी हमें देखिए, खाने में अगर मीठा मीठा ही हो तो डायबिटीज़ हो जाएगी, सिर्फ मीठा ही मीठा हो, मेन कोर्स भी मीठा हो, स्टार्टिंग भी मीठा हो, स्टार्टर भी मीठा हो, एंड वाला भी सब कुछ मीठा हो, क्या करेंगे? <laughs> क्या हो जाएगा? अच्छा लगेगा? नहीं लगेगा ना। तो इतना स्वीटनेस क्यों चाहिए आपको अपनी लाइफ में? स्वीट होना है अपने आप से होइए, प्यार बनना है अपने आप से बनिए, प्यार चाहना है अपने आप से चाहिए, प्यार देना है अपने आप को दीजिए।
This is self love. और थोड़ा सा सेल्फ लव करने के लिए थोड़ा पागलपन तो ज़रूरी है, है कि नहीं? तो पागल बनना है, थोड़ा अपने लिए पागल बनिए, दूसरों के लिए या ट्विन फ्लेम के लिए चेज़ करना बिल्कुल भी ठीक नहीं है। Have faith in universe and in divine timing कि जब तक आप अनकंडीशनल लव को फॉलो नहीं करेंगे, अनकंडीशनल लव में कंडीशन लगाते रहेंगे और कहेंगे कि नहीं हम तो कोई, हम तो अनकंडीशनल लव करते हैं, यही तो कंडीशन है। आप कहते हैं हम तो स्टक हो गए, ना तो हम आगे बढ़ पा रहे हैं, ना मेरा ट्विन फ्लेम वापस आ रहा है। जब तक आप खुद आगे नहीं बढ़ेंगे ना, अपने लिए काम नहीं करेंगे, ट्विन फ्लेम कभी नहीं आएगा, नेवर एवर, इस जीवन में कभी नहीं आएगा, ये लिखवा लीजिए। अपने लिए काम करेंगे, बहुत तकलीफ़ होती है, बार बार अपने आप को समझाना पड़ता है, यार मैं कहीं सेल्फ सेल्फिश तो नहीं हो गया या हो गई। मैं खुद देखिए ना, मैं तो बच्चों वाली हूँ, मैंने अपने बच्चों के लिए भी कम से कम टाइम दिया, मैंने अपने लिए टाइम निकाला, बैलेंस भी किया, अपने लिए मैक्सिमम टाइम निकाला, अपने लिए एक अलग रूम किया ज़बरदस्ती, सबके सामान बाहर निकाला। मैंने कहा this is my room, this is my belongings, बस मैं यहीं हूँ, ये मेरा घर है, मेरी दुनिया है, मुझे अपने लिए जीने दो। मेडिटेट करती हूँ, पूजा प्रार्थना करती हूँ, हवन करती हूँ, सब मैं अपने लिए अपने लिए करना शुरू किया, सारे नतमस्तक हो गए। यहाँ क्या, बाहर वाले क्या, स्कूल वाले क्या, सभी क्या। तो जब तक आप अपने लिए कुछ नहीं करते ना, दूसरा आपको प्रणाम नहीं करेगा, दूसरा आपको फॉर ग्रांटेड ही लेगा, चाहे वो आपका ट्विन हो या घर के सदस्य हो या कलीग्स हो, कोई भी वर्क प्लेस में भी आप इसी तरह से फील करेंगे कि कोई मुझे पूछता ही नहीं है। अपने आप को पहचानिए, अपने अंदर के इंसान को जगाइए, अपने अंदर की सोल को जगाइए, हर्मिट मोड में आ जाइए, हर्मिट मोड में आ जाइए। यूनिवर्स पे भरोसा रखिए, अपने आप पे भरोसा रखिए। Thank you so much for watching. ध्यान रखें अपना और अपनों का। Bye bye.